आज के वीडियो में आपको pm kisan samman nidhi yojana में आवेदन करने का तरीका और इस योजना में आवेदन करने की लास्ट डेट भी आ चुकी है तो वो भी बताऊंगा। और आप अपने मोबाइल से आवेदन किस तरह से कर सकते हैं, सीएससी से आवेदन किस तरह से करा सकते हैं और अभी आवेदन चालू है या फिर बंद है, अभी इसकी लास्ट डेट है वो क्या है। तो आज की वीडियो में आपको आवेदन से संबंधित बहुत सारी अहम जानकारियाँ देने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। और आप अपने मोबाइल से आवेदन कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, पूरी अहम इन्फॉर्मेशन देने की पूरी कोशिश करूंगा, तो छोटा सा वीडियो पूरा देखिएगा। मैं मेरे मोबाइल में आ चुका हूं, यहाँ पर मैं आपको pm kisan गूगल में सर्च कर लेता हूं। जैसे ही मैं pm kisan सर्च करता हूं तो इस तरह का पेज मेरे सामने ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर आप स्टेप बाय स्टेप वीडियो को कंप्लीट वॉच करिएगा। इस वेबसाइट का जो लिंक है वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आपको बहुत सारी इस योजना से जुड़ी जानकारी मिल जाती है। तो वहाँ पर आप लिंक पर क्लिक करके एक बार विजिट ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो पहली पहली वेबसाइट मेरे सामने ओपन हो जाती है। तो बहुत सारे किसानों का सवाल रहता है कि हम मोबाइल से आवेदन करना चाहते हैं तो वहाँ पर समथिंग वेंट रॉन्ग कैप्चा की प्रॉब्लम आ रही है और इस योजना में हम मोबाइल से आवेदन नहीं कर पाते हैं। और साथ ही बहुत सारे किसान बोल रहे हैं कि इसकी लास्ट डेट क्या है, यानी अभी मोबाइल से आवेदन नहीं हो रहा है तो अभी आवेदन कितने दिन चलेगा और आप मोबाइल से आवेदन कैसे कर सकते हैं, सीएससी से कैसे करवा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल से आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन का, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको इस तरह का पेज मिल जाता है। यहाँ पर अपने आधार नंबर, मोबाइल नंबर और स्टेट चूज करना होता है और इमेज कोड डालना होता है। फिर यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। तो यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन देता हूँ। तो यहाँ पर आपको जैसे सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे तो इस तरह का पेज आपके सामने आ जाता है। तो किसान भाइयों, इस तरह की प्रॉब्लम आपके सभी किसानों को फेस करनी पड़ रही है। तो आज की वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगा। अगर आपका इस तरह का पॉपअप आ रहा है तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको बैक करना है। बैक करने के बाद वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट इसे ओपन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप ऊपर आओगे तो यहाँ पर आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई देता है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। Contact as login, CSC login. अगर आपको आवेदन में या फिर आवेदन में सुधार से संबंधित अगर आपका पैसा नहीं आ रहा है तो यहाँ पर बहुत सारे अधिकारियों के नंबर मिल जाते हैं, तो उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन हमें इस योजना में आवेदन करना है, हमें इस योजना में आवेदन करके फ़ायदा लेना है। तो सबसे पहले आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर जैसे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर इस योजना के जो वरिष्ठ अधिकारी होते हैं pm kisan योजना के, उनसे आवेदन करा सकते हैं। लेकिन आपको ब्लॉक में जाना पड़ेगा, आपको तहसील में जाना पड़ेगा।
इसके अच्छा है कि आप इसे लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, सी एस सी लॉगिन वाले। जैसे आप सी एस सी वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको यूज़र नेम और पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यूज़र नेम और पासवर्ड अगर आप एक किसान है तो आपके पास नहीं होंगे, लेकिन यूज़र नेम और पासवर्ड हो सके तो आपके नज़दीकी जो सी एस सी सेंटर है वहाँ से आप ले सकते हैं। अगर वो आपके यूज़र नेम और पासवर्ड दे देते हैं तो यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा और यहाँ पर आप आसानी से आवेदन कर सकते हैं। अगर यहाँ से आवेदन करोगे तो आपको फॉर्म जल्द ही अप्रूवल मिल जाएगा और आप इस योजना का जल्द से जल्द फ़ायदा ले सकते हैं। अगर आप आईडी और पासवर्ड नहीं ले पाते हैं, वो नहीं देते हैं, तो उनके पास चले जाइए, वो आपका आवेदन कर देंगे। बाकी अगर आप मेरे से आवेदन कराना चाहते हैं, मैं एक सी एस सी संचालक हूँ, तो आप मेरे से आवेदन करा सकते हैं। तो इसके लिए आपको वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो के नीचे दी गई जानकारी आप जैसे क्लिक करोगे लिंक पर तो वहाँ पर आपको इस योजना से रिलेटेड जानकारियाँ मिल जाएगी। वहाँ पर आपको मेरे से कॉन्टैक्ट करने के लिए कमेंट करना होगा और कमेंट में आपको सीधी मेरे पास वो कमेंट चला जाएगा और मेरे से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अब हो सके तो आप अपने नज़दीकी सी एस सी सेंटर से आईडी और पासवर्ड लेकर आप आवेदन कर सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल से। अभी यह सुविधा चालू है, तो आप इस प्रकार आसानी से आवेदन करा सकते हैं। अगर आपको जानकारी ऐसी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस योजना की पूरी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। धन्यवाद किसान भाइयों, मिलते हैं अगले वीडियो में।